इस वीडियो में पूरा डिटेल में बात करेंगे कैसे आप लोग डाउनलोड करोगे सेब ब्राउजर को अपने लैपटॉप या डेस्कटॉप में। जिन भी सीसेट स्टूडेंट को उनको जनवरी 23 में एग्जाम देना तो उनको लैपटॉप या डेस्कटॉप में सेब ब्राउजर को डाउनलोड करना पड़ेगा। इसी के थ्रू आप लोग एग्जाम में अपीयर करोगे। वीडियो को पूरा कंप्लीट देख लो, आपका सारा डाउट क्लियर हो जाएगा। फिर भी कोई एडिशनल डाउट है तो यूट्यूब कमेंट बॉक्स ओपन है, आप वहाँ पे मुझसे पूछ सकते हो। और हाँ, चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर दीजिए क्योंकि इस चैनल पे डिटेल वीडियो आए कैसे आपको एग्जाम में अपीयर करना, Live Demo वीडियो आएगा, तो चैनल को सब्सक्राइब करके ऑल NOTIFICATION बेल दबा दीजिए। आप लोग से ब्राउजर डाउनलोड करने के लिए गूगल क्रोम का यूज करोगे, वहाँ पे लिखोगे icsi और icsi के ऑफिशियल वेबसाइट पे चले जाओगे। होम पेज पे क्लिक कर देना, इसके बाद लेटेस्ट ANNOUNCEMENT वाला सेक्शन पे क्लिक करना। आपको यहाँ पे क्लिक करोगे, जैसे ही यहाँ पे क्लिक करोगे इस ऊपर में स्टूडेंट वाला सेक्शन नजर आ रहा है, आपको उस पर क्लिक कर देना। जैसे ही क्लिक करोगे सेब ब्राउजर डाउनलोड करने का यहाँ पे लिंक गिवन है, आपको इस पर क्लिक कर देना है। सबसे ऊपर में ही लिंक गिवन है सेब ब्राउजर डाउनलोड करने का, इस लिंक पे आपको क्लिक करना है। जैसे ही इस लिंक पे क्लिक करोगे आपके सामने सीसेट का रजिस्ट्रेशन नंबर, रजिस्ट्रेशन नंबर को ही यूनिक आईडी बोलते हैं, आपको वहाँ पे लिख देना है। और पासवर्ड में आपको अपना डेट ऑफ बर्थ लिखना है। जैसे ही डेट ऑफ बर्थ लिखोगे नीचे में कैप्चा है उसको फिल करोगे और लॉगिन कर लोगे। जैसे ही लॉगिन करोगे आपके सामने न्यू डैशबोर्ड ओपन हो जाएगा। यहाँ पे आपके बारे में पूरा डिटेल गिवन होगा, मॉक टेस्ट कब से हो रहा है और मॉक टेस्ट का यूजर आईडी पासवर्ड भी गिवन होगा। और नीचे जो स्क्रॉल डाउन करोगे तो लाइव जो टेस्ट होने वाला है 7 जनवरी 2023 के, इसके बारे में भी यूजर आईडी पासवर्ड यहाँ पे गिवन होगा। देखो, मॉक टेस्ट एग्जाम कंपलसरी नहीं होता, लेकिन सारे स्टूडेंट को जरूर देना चाहिए ताकि आप मॉक टेस्ट दे लोगे तब तो आप जो फाइनल एग्जाम होगा उसमें आपको पता चल जाए कैसे आपको एग्जाम देना। आपके जानकारी के लिए बता दें, आप मॉक टेस्ट एग्जाम से पहले और आपका जो फाइनल एग्जाम होगा 7 जनवरी 2023 को, उससे 24 से 48 घंटा पहले यूजर आईडी पासवर्ड आपके मेल पे भी आ जाएगा, साथ में रजिस्टर्ड नंबर पे भी आ सकता है। आप लोग चाहो तो यहाँ से ही स्क्रीनशॉट ले सकते हो। मेरे हिसाब से मॉक टेस्ट का और लाइव जो टेस्ट होने वाला 7 जनवरी का, दोनों का सेम यूजर आईडी पासवर्ड होता है। यहाँ पे लिखा होगा मॉक टेस्ट आपको कौन से डेट को और कितने बजे से हो रहा है। लाइव टेस्ट के बारे में भी यूजर आईडी पासवर्ड लिखा होगा, वो भी कितने बजे से हो रहा है, वहाँ पे भी डेट मेंशन होगा, तो आप लोग एक बार देख लीजिएगा, चाहे तो स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। यहाँ पे आपको सेब ब्राउजर डाउनलोड करने का लिंक गिवन होगा, इस लिंक पे आपको क्लिक कर देना। जैसे ही क्लिक करोगे तो डाउनलोड होना स्टार्ट हो जाएगा। यहाँ पे डाउनलोड करने का ऑप्शन गिवन है, आपको इस पे एक बार फिर से क्लिक कर देना। जैसे ही क्लिक करोगे तो डाउनलोड होना स्टार्ट हो जाएगा। जैसे ही डाउनलोड हो जाता है इसके बाद आपको इसके बारे में थोड़ा सा डिटेल में बात करते हैं। जब डाउनलोड हो जाएगा तो इसको ओपन फाइल पे क्लिक करके आपको लैपटॉप या नहीं तो डेस्कटॉप में इंस्टॉल करना। नेक्स्ट नेक्स्ट बटन पे क्लिक करते जाना है। आपको सिर्फ और सिर्फ नेक्स्ट बटन पे आपको क्लिक करते जाना। इस तरीके से इंस्टॉल हो जाएगा आपके लैपटॉप या डेस्कटॉप में। जब इंस्टॉल हो जाएगा तो आप यहाँ पे क्लोज क्लिक कर सकते हो। इसके बाद आप डेस्कटॉप या लैपटॉप के होम स्क्रीन पे आ जाओगे। यहाँ पे आपको दो एप्लीकेशन शो करेगा। सेब लाइट रिपेयर टूल, इसको आपको क्लिक भी नहीं करना है। आपको एग्जाम देने के लिए ओपन करना है सेब लाइट को, इसको ओपन करना है। जैसे ही क्लिक करके ओपन करोगे, और हाँ, जब आप सेब ब्राउजर को ओपन करोगे तो अपना एंटीवायरस जो भी लैपटॉप या डेस्कटॉप का होगा उसको डिसेबल कर देना या नहीं तो अनइंस्टॉल कर देना, डिसेबल कर दीजिएगा। अगर एंटीवायरस को डिसेबल नहीं करोगे तो ये काम नहीं करेगा। जब ये इंस्टॉल हो जाएगा उसके बाद आप अपने लैपटॉप या डेस्कटॉप को एक बार रीस्टार्ट कर दीजिएगा।
उससे पहले आप एंटीवायरस को डिसेबल कर दीजिए। इंस्टॉल होने के बाद उसके बाद एक बार रीस्टार्ट कर दीजिएगा, सही से काम करेगा। इसके बाद सेब लाइट जो ऐप है इसको आपको ओपन करना है। जैसे ही क्लिक करके ओपन करोगे तो उसके बाद आपके सामने ऐसा डैशबोर्ड शो करेगा। आप ओपन पे क्लिक कर दीजिएगा और नीचे में आप यस पे क्लिक कीजिएगा। जैसे ही यस पे क्लिक करते हो seb lite browser open होना स्टार्ट हो जाएगा। इसके बाद आपको यस पे क्लिक कर देना। जैसे ही यस पे क्लिक करोगे इसके बाद क्या होगा, आपके सामने न्यू डैशबोर्ड ओपन होगा। यहीं से आप अपना लॉगिन आईडी और पासवर्ड लिख करके लॉगिन करोगे। देखो जब आप सेब ब्राउजर डाउनलोड कर रहे होंगे वहीं पे आपको यूजर आईडी पासवर्ड मिल गया होगा मॉक टेस्ट का और लाइव टेस्ट का। वैसे मॉक टेस्ट एग्जाम से पहले और लाइव टेस्ट एग्जाम से पहले दोनों का यूजर आईडी पासवर्ड एक बार फिर से आपको मेल पे और रजिस्टर्ड नंबर पे आ जाएगा। कब तक मेल आएगा? 24 घंटा पहले, मॉक टेस्ट से 24 घंटा पहले और लाइव टेस्ट से 24 घंटा पहले मेल आएगा। जो भी आपका लॉगिन आईडी पासवर्ड होगा वहाँ पे लिखने के बाद नीचे में यहाँ पे टिक करना और साइन इन पे क्लिक कर देना है। अभी आप लोग लॉगिन करने जाओगे तो आप सही से लॉगिन नहीं कर पाओगे क्योंकि अभी नहीं मॉक टेस्ट हो रहा है नहीं लाइव टेस्ट हो रहा है। बस आप लोग इतना काम करके रख लीजिए। जब आपका मॉक टेस्ट होने वाला होगा उससे आप एक घंटा पहले लॉगिन करोगे तो लॉगिन हो जाएगा। और जो आपका एग्जाम हो रहा है 7 जनवरी का उससे भी एक घंटा पहले लॉगिन करोगे तो ही लॉगिन होगा। अभी लॉगिन करने जाओगे तो लॉगिन नहीं होगा। इस तरीके से आप लोग सेब ब्राउजर को डाउनलोड कर सकते हो। आपके मन में कोई एडिशनल डाउट है तो यूट्यूब कमेंट बॉक्स ओपन है, आप वहां पे मुझसे पूछ सकते हो। और इस चैनल पे डिटेल वीडियो आएगा कैसे आपको एग्जाम में अपीयर करना, इस पे Live Demo वीडियो। तो आप लोग अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हो तो सब्सक्राइब करके ऑल NOTIFICATION बेल दबा दीजिए।